एंथैल्पी परिवर्तन किस प्रकार से होता है। तो किसी भी रासायनिक क्रिया में कुछ बंध टूटते हैं और कुछ बंध बनते हैं। तो जब कोई बंध टूटता है तो उस बंध को तोड़ने के लिए ऊष्मा की आवश्यकता होती है और जब कोई बंध नया बनता है तो ऊष्मा उत्पन्न होती है। तो यहाँ पर दोनों प्रकार की अभिक्रिया ऊष्मा होगी, एक तो अवशोषित ऊष्मा होगी और एक उत्सर्जित ऊष्मा होगी। तो इस दौरान क्रियाफल एवं जो क्रियाकारक है दोनों की ऊष्मा में परिवर्तन होता है, दोनों की एंथैल्पी भी अलग-अलग होती है। तो इस दौरान जो एंथैल्पी में परिवर्तन होता है यहीं से उसकी उत्पत्ति होती है, क्योंकि कुछ बंध टूटते हैं उसके लिए ऊष्मा की आवश्यकता है और कुछ बंध बनते हैं तो उसमें ऊष्मा उत्पन्न होती है। तो यहाँ एंथैल्पी परिवर्तन का उद्गम होता है। तो इसके लिए हम एक उदाहरण लेंगे, हाइड्रोजन एवं क्लोरीन के संयोग से HCl का बनना। तो H2 plus Cl2 is equal to two H C L जो बना, इस दौरान एंथैल्पी परिवर्तन को कैसे हम कैलकुलेट कर सकते हैं, इसके लिए सूत्र आप देखिए। रासायनिक अभिक्रिया में एंथैल्पी परिवर्तन की गणना हम कर सकते हैं दोनों क्रियाफल एवं क्रियाकारक के एंथैल्पी परिवर्तन के आधार पर हम इसको निकाल सकते हैं। तो इसके लिए जो सूत्र है वह है रासायनिक अभिक्रिया में एंथैल्पी परिवर्तन बराबर अभिकारकों के बंधों को तोड़ने के लिए आवश्यक ऊष्मा माइनस क्रियाफलों में नए बंधों के बनने से मुक्त ऊष्मा। तो यहाँ दोनों के अंतर को यदि हम ज्ञात करेंगे तो आसानी से उस पूरे अभिक्रिया के दौरान होने वाले एंथैल्पी परिवर्तन की गणना की जा सकती है। अब इसे मान के आधार पर हम समझेंगे। एंथैल्पी परिवर्तन की गणना निम्न प्रकार से कर सकते हैं। H H plus C L C L is equal to two H C L. तो यहाँ पर एंथैल्पी परिवर्तन अभिकारकों के आबंध तोड़ने के लिए आवश्यक ऊर्जा और उत्पादों के आबंध बनने में उत्पन्न ऊर्जा का अंतर होता है। H एवं H दो परमाणु बनते हैं। इसी तरह से Cl Cl के आबंध विदलन से Cl एवं Cl के दो परमाणु बनते हैं। HCl के दो अणु बनते हैं। HH आबंध को तोड़ने में आवश्यक ऊर्जा की मात्रा 433 किलो जूल प्रति मोल, Cl Cl आबंध को तोड़ने में आवश्यक ऊर्जा की मात्रा 244 किलो जूल प्रति मोल, HCl आबंध को तोड़ने में आवश्यक ऊर्जा की मात्रा 431 किलो जूल प्रति मोल है। अभिक्रिया की एंथैल्पी को हम इस प्रकार ज्ञात कर सकते हैं। डेल्टा H बराबर 433 प्लस 244 माइनस दो गुणा चार सौ इकतीस बराबर Minus one eighty five kilo joule. तो यह अभिक्रिया की एंथैल्पी होती है। आबंध एंथैल्पी से संबंधित गणितीय प्रश्न। प्रश्न है सी सी एल फोर से C plus four C L बना है। इस अभिक्रिया के लिए एंथैल्पी परिवर्तन ज्ञात कीजिए एवं सी सी एल फोर में सी सी एल की आबंध एंथैल्पी की गणना कीजिए। यहाँ delta H vaporisation carbon tetrachloride के लिए है plus 30.5 kilo joule per mole. Delta F H naught C C L four minus one thirty five point five kilo joule per mole है, जबकि डेल्टा ए एच यहाँ पर कार्बन के लिए plus seven fifteen kilo joule per mole है, जबकि delta A H C L two के लिए plus two forty two kilo joule per mole है। जब हम इसे हल करते हैं तो विभिन्न समीकरण बनाना होता है। चूँकि यहाँ पर केवल मान दिया हुआ है तो इस हेतु हम समीकरण पहले तैयार करेंगे। तो पहला समीकरण होगा कार्बन टेट्राक्लोराइड लिक्विड से कार्बन टेट्राक्लोराइड गैसियस फॉर्म में चेंज हो रहा है। तो यहाँ पर delta H naught equal to plus thirty point five kilo joule per mole होगा। दूसरा समीकरण है यहाँ पर कार्बन सॉलिड स्टेट में है प्लस टू सी एल टू जो गैसियस स्टेट में है इक्वल टू कार्बन टेट्राक्लोराइड, यह भी यहाँ पर गैसियस स्टेट में है। तो delta H naught equal to minus one thirty five point five kilo joule per mole. Carbon solid से कार्बन गैसियस स्टेट में चेंज हो रहा है। Delta H naught 715 kilo joule per mole है। Cl2 gaseous state से Cl परमाणुक अवस्था में परिवर्तित हो रहा है। यहाँ भी गैस के दो मोल परमाणु प्राप्त हुए क्लोरीन गैस के। Delta H naught equal to plus two forty two kilo joule per mole है। यहाँ पर हम सभी मानों को समीकरण का रूप देकर पुनः लिखते गए। अब इस प्रश्न में जो हमारा आवश्यक समीकरण है, अर्थात हमें कार्बन और Cl की आबंध एंथैल्पी की गणना करनी है, तो हमारे लिए जो गेटिंग इक्वेशन है वो होगा CCl4 gaseous state से कार्बन गैसियस स्टेट में परिवर्तित हो रहा है और कार्बन प्लस फोर सी एल यहाँ पर दोनों ही परमाणुक अवस्था में है और गैसियस स्टेट में है। समीकरण फोर को दो से गुणा करने पर जो समीकरण हमें प्राप्त होता है वह है two C L two is equal to four C L. Delta H naught equal to four eighty four kilo joule per mole. चूँकि समीकरण चार में डेल्टा एच का मान 242 किलो जूल पर मोल है और इस समीकरण को दो से गुणा किया हमने, इसलिए जो डेल्टा एच की वैल्यू है वह भी परिवर्तित हो गई, वह हो गई 484 किलो जूल पर मोल। समीकरण तीन में इस समीकरण को जोड़ने पर जो समीकरण प्राप्त होगा वो देखिए, कार्बन सॉलिड से कार्बन गैसियस स्टेट में चेंज हुआ, delta H naught equal to seven fifteen kilo joule per mole है। ये समीकरण हमने पहले ही प्राप्त कर लिया था, यह हमारा समीकरण तीन है। जो समीकरण हमें प्राप्त हुआ two C L two is equal to four C L, delta H naught equal to four eighty four kilo joule per mole. दोनों समीकरणों को जोड़ने पर जो समीकरण हमें प्राप्त होता है वह है carbon solid plus two C L two is equal to carbon gaseous state plus four C L. यहाँ हल करने पर जो मान प्राप्त होता है डेल्टा एच नॉट के लिए वह है one one nine nine kilo joule per mole. उपरोक्त समीकरण से समीकरण दो एवं एक को घटाने पर, तो यहाँ पर हम समीकरण दो एवं एक को पहले जोड़ लेंगे और उसके बाद हम जो समीकरण हमें अभी प्राप्त हुआ है उस समीकरण में हम जो यौगिक समीकरण है एक और दो को जोड़ने के बाद उसको घटा सकते हैं। तो अब देखिए जो समीकरण प्राप्त होता है carbon solid plus two C L two is equal to carbon gaseous state plus four C L, delta H naught equal to one one nine nine kilo joule per mole. ये हमें जो समीकरण अभी प्राप्त हुआ है। दूसरा हम नीचे लिखेंगे carbon plus two C L two plus C C L four is equal to two C C L four, delta H naught equal to minus one hundred five kilo joule per mole. ये जो सेकेंड समीकरण हमने लिखा है ये दोनों समीकरणों को जोड़ने के बाद, यानी पहला और दूसरा दोनों समीकरण को जोड़ने के बाद यह समीकरण हमें प्राप्त हुआ है। अब इसे जब हम घटाएंगे तो मान प्राप्त होगा हमें। सभी में देखिए हमने नीचे माइनस साइन लगाया है, माइनस यहाँ कार्बन के नीचे माइनस, सी एल टू के नीचे माइनस, C L four के नीचे माइनस और two C C L four के नीचे भी माइनस, जबकि डेल्टा एच की वैल्यू यहाँ minus one hundred five kilo joule per mole के नीचे हमने प्लस लगाया क्योंकि अपोजिट साइन लगाना है जब हम समीकरणों को घटाते हैं। कैंसिल करने के बाद जो समीकरण प्राप्त होगा C C L four is equal to four C L plus carbon gaseous state में प्राप्त हुआ। अब यहाँ जो दोनों समीकरणों को हमने जोड़ा, जोड़ने के बाद यानी यहाँ पर 1199 प्लस वैल्यू है जबकि माइनस वन ज़ीरो फाइव है सेकेंड इक्वेशन के लिए, तो माइनस को भी हमने चिन्ह परिवर्तित करके प्लस किया। तो जब दोनों वैल्यूज़ को हम योग करते हैं तो जो मान प्राप्त हुआ वह है 1304 किलो जूल पर मोल प्राप्त होता है। अब चूंकि हमें कार्बन और Cl की आबंध एंथैल्पी ज्ञात करनी है तो कार्बन और Cl बंध की बंध एंथैल्पी का मान होगा 1304 बटा चार, क्योंकि CCl4, चूँकि CCl4 में चार CCl बंध हैं इसलिए जो वैल्यू हमें प्राप्त हुई उसको हमने चार से भाग दे दिया। जो मान हमें प्राप्त होता है 326 किलो जूल पर मोल, यह मान हमें प्राप्त हुआ कार्बन और क्लोरीन बंध की बंध एंथैल्पी के लिए। एंथैल्पी को प्रभावित करने वाले भी बहुत सारे कारक हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि आ, किसी भी पदार्थ की जो भौतिक अवस्था है वह कैसे एंथैल्पी परिवर्तन को प्रभावित करती है। तो ये भी प्रभावित इसलिए करती है क्योंकि यहाँ पर गुप्त ऊष्मा भी सम्मिलित हो जाती है सभी क्रिया के दौरान। सबसे पहले देखिए कि H2 plus half O2 से H2O बना जो कि गैसियस स्टेट में है, मतलब यहाँ जल वाष्प बना, वाष्प के रूप में जल प्राप्त हुआ है। यहाँ जो एंथैल्पी परिवर्तन का मान है डेल्टा H बराबर minus two forty two point zero kilo joule per mole है, जबकि H2 plus half O2 equal to H2O liquid form में, यानी जहाँ जल जो है वो द्रव रूप में प्राप्त हुआ, तो इसके लिए एंथैल्पी परिवर्तन यानी डेल्टा H बराबर है minus two eighty six point zero kilo joule per mole. तो ये जो जल है वो द्रव रूप में प्राप्त हुआ, तो यहाँ देखिए दोनों एंथैल्पी की जब आप तुलना करते हैं तो जल जो द्रव रूप में प्राप्त हुआ वहाँ जो अभिक्रिया ऊष्मा का मान है वो अधिक है, जबकि वाष्प वाले में अभिक्रिया ऊष्मा का मान कम है। तो यहाँ जो जल है वो वाष्प के संघनन के कारण जल यानी द्रव रूप में प्राप्त हुआ है, तो वाष्प के संघनन के कारण भाप की गुप्त ऊष्मा भी यहाँ पर प्राप्त होती है, तो जो कि अभिक्रिया ऊष्मा के साथ जुड़ जाती है। तो यहाँ चूँकि भाप का संघनन हुआ तो ये जो जल है वो द्रव रूप में प्राप्त हुआ, तो यहाँ उसकी जो गुप्त ऊष्मा है वह अभिक्रिया ऊष्मा के साथ जुड़ जाती है। तो भौतिक अवस्था का प्रभाव भी एंथैल्पी परिवर्तन पर पड़ता है। दूसरा हम देखेंगे ताप एवं दाब।
तो चूँकि एंथैल्पी परिवर्तन या एंथैल्पी का मान जो है वो स्थिर दाब पर ही हम कैलकुलेट करते हैं, तो जब किसी ऊष्मा रासायनिक समीकरण को व्यक्त किया जाता है तो तापमान को भी लिखना आवश्यक है, क्योंकि तापमान वृद्धि से भी एंथैल्पी परिवर्तन प्रभावित होता है। यहाँ उदाहरण से आप समझिए कि H2 plus C L two equal to two H C L प्राप्त हुआ 25 डिग्री सेंटीग्रेड पर, तो डेल्टा H बराबर है 184.6 किलो जूल पर मोल। वहीं दूसरी ओर यदि हम इसी रिएक्शन को 75 डिग्री सेंटीग्रेड पर देखते हैं तो इसके लिए जो एंथैल्पी परिवर्तन का मान है वह है डेल्टा H बराबर 184.4 किलो जूल पर मोल। तो इस समय जो एंथैल्पी परिवर्तन हुआ दोनों स्थिति में तापमान अलग-अलग है, तो दोनों स्थिति में जो एंथैल्पी परिवर्तन का मान है वो भी भिन्न-भिन्न प्राप्त होता है। तो यदि हम दो सौ अंठानवे केल्विन तापमान और एक वायुमंडलीय दाब पर एंथैल्पी की गणना करते हैं तो वह एंथैल्पी होती है मानक एंथैल्पी या मानक एंथैल्पी परिवर्तन। मानक एंथैल्पी परिवर्तन को डेल्टा एच नॉट से दर्शाया जाता है। अगला जो प्रभावित करने वाला कारक है वो है अभिकारकों की मात्रा। तो एंथैल्पी परिवर्तन अभिकारकों की मात्रा से भी प्रभावित होती है। इसको भी हम उदाहरण से समझेंगे। यहाँ H2 का एक मोल लिया गया और दूसरे उदाहरण में आप देखिएगा H2 के दो मोल लिए गए और दोनों स्थिति में किस प्रकार एंथैल्पी परिवर्तन के मान में चेंज होता है वो आप देखिए। H2 का एक मोल लिया गया प्लस हाफ O2, मतलब H2O2 की क्रिया से जल का बनना है, तो बराबर है H2O delta H equal to minus two eighty six kilo joule per mole. और इसी को हम जब दो मोल हाइड्रोजन लेते हैं तो two H two plus O two is equal to two H two O. तो जब हम दो मोल H2 लेते हैं तो जल के भी यहाँ पर दो मोल प्राप्त हुए, लेकिन आप देखिए एंथैल्पी परिवर्तन में भी बहुत ज़्यादा चेंज देखने को मिलता है। एंथैल्पी परिवर्तन यहाँ दुगना हो गया। कैसे? पहले जब एंथैल्पी परिवर्तन हमने एक मोल के लिए देखा वो है minus two eighty six kilo joule per mole, जबकि दो मोल लेने पर यह दुगना होकर हो गया minus five seventy two kilo joule per mole. अगला जो प्रभावित करने वाला कारक है कि अलग-अलग जो अपरूप होते हैं एक ही तत्व के, तो अपरूपों में भी जो एंथैल्पी परिवर्तन है वह भी अलग-अलग प्राप्त होता है। यदि हम एक ही तत्व के दो अपरूप लेते हैं, दोनों का दहन कराते हैं, तो इस समय जो एंथैल्पी परिवर्तन होगा दोनों स्थिति में अलग-अलग प्राप्त होता है। जैसे कार्बन के दो अपरूप होते हैं, एक ग्रेफाइट और एक हीरा।
तो ग्रेफाइट यानी कार्बन का एक अपरूप है, उसका जब दहन होता है तो C plus O two is equal to C O two बना और इस समय एंथैल्पी परिवर्तन यानी डेल्टा H बराबर है minus three ninety three point five kilo joule per mole. और दूसरी स्थिति में आप देखिए हीरा यानी C हीरा लिखा है, यानी हम कार्बन का ही दूसरा अपरूप ले रहे हैं हीरा, तो उसका जब दहन करते हैं C plus O two is equal to प्राप्त हुआ सी ओ टू। इसके लिए डेल्टा H का मान है minus three ninety five point four kilo joule per mole. तो यहाँ पर देखिए दोनों स्थिति में भी एंथैल्पी परिवर्तन अलग-अलग दिखाई देते हैं। तो अपरूपों में जब परिवर्तन होता है यानी एक तत्व के दो अपरूप है और घटनाएं एक ही प्रकार की हो रही है, फिर भी एंथैल्पी परिवर्तन अलग-अलग दिखाई देता है।